So hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज का इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं रिप्रोडक्टिव हेल्थ के पॉसिबल ट्रिक्स। तो देखो, इस वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले मैं एक चीज बता रहा हूँ कि जैसे कि एक दो स्टूडेंट कोई बोल रहे थे कि ये इतने सारे ट्रिक्स से कंफ्यूज है। तो देखो, जब मैंने ये चैनल स्टार्ट किया उस समय ही मैंने बोला था कि मैं आप लोग को खुद सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप सब कुछ ट्रिक्स से पढ़ो, क्योंकि वहां कंफ्यूजन होता है। लेकिन क्या है कि मैं एक कॉमन एजुकेटर हूँ और यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, तो हो सकता है ना किसी को कोई एक पार्टिकुलर चैप्टर में प्रॉब्लम हो, किसी को कोई दूसरा प्रॉब्लम हो। जैसे कि आपको मान लो कि ह्यूमन रिप्रोडक्शन प्रॉब्लम हो, किसी को इवोल्यूशन में प्रॉब्लम हो, किसी को जेनेटिक्स में प्रॉब्लम हो, हो सकता है। तो मुझे क्या करना है, मुझे तो सबका बनाना है, तो इसलिए मैं सब बना रहा हूँ। तो वो अब आप पे डिपेंड है कि आपको किस चैप्टर में पार्टिकुलर प्रॉब्लम हो रहा है और उस, उसके अकॉर्डिंग आप ये वीडियोस देखो, ठीक है। तो अब देखो आगे, तो यहाँ पे ये जो हमारा सीरीज चल रहा है, ये जो ट्रिक्स का चैप्टर वाइज, तो आज का हमारा चैप्टर है रिप्रोडक्टिव हेल्थ। तो देखो, ये एक ना छोटा सा चैप्टर है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन एक हर, हर बार कम से कम आते ही हैं। यहाँ से पहला ट्रिक जो न-, निकल के आ रहा है, यहाँ से क्वेश्चन भी आया था 2014 के शायद पीएमटी में आया था। तो देखो क्या है कि intrauterine devices are presently available as a तीन फॉर्म में, non mediated IUD, copper releasing IUD और तीसरा हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी। तो अब इसके एग्जांपल्स है। तो पहला नॉन मेडिएटेड आईयूडी के एग्जांपल्स है लिप्स लूप। लिप्स लूप तो कैसे आप याद करोगे, तो आपके नीट के सिलेबस में है न्यूटन लॉ ऑफ मोशन, तो वहां से आप याद रख सकते हो Newton law of motion, L square मतलब एल से लिप्स लूप, और किसका एग्जाम्पल है नॉन मेडिएटेड का। तो ये कंप्लीट हो गया नॉन मेडिएटेड का लिप्स लूप। अब देखो यहाँ आगे कि अब हमें एक छोटा सा ट्रिक चाहिए है कि देखो अभी जैसे कि पैंडेमिक आउटब्रेक हुआ है, तो सबको क्या हो रहा है कि हम जितने भी पॉसिबल हो रहे हैं पीएम फंड, सीएम फंड को दे रहे हैं, सब दे रहे हैं। तो देखो क्या हो रहा है कि यहाँ पे अभी क्या हो रहा है, सीएम हो और पीएम को हम, हमारी हेल्प चाहिए हो, हो रही है। तो यहीं पे सीएम को हेल्प चाहिए, क्या चाहिए, हमसे हेल्प चाहिए। सीएम, सी स्क्वायर में तो दो बार समझ लो सी सी आएगा, एम चीफ मिनिस्टर को क्या चाहिए, हेल्प, हेल्प में एच एल पी है, ये ध्यान रखना, ई नहीं है, हेल्प चाहिए मतलब सी से कॉपर टी और ये कॉपर सेवन और ये एम से मल्टीलोड 375। ये किसका एग्जाम्पल हो गया, तो ये आपका हो गया कॉपर रिलीजिंग आईयूडी का। कॉपर से ही तो आपको ये जाहिर सी बात है कॉपर रिलीजिंग, लेकिन ये तो याद रखना होगा ना कि एम है कि मल्टीलोड 375 क्या है, ये भी कॉपर रिलीजिंग है। आप कैसे याद रखोगे, सीएम से। कॉपर रिलीजिंग में आ गया आपका ये दोनों। अब देखो हेल्प से एच एल पी, एच से हार्मोन रिलीजिंग, एच से क्या हो गया हार्मोन रिलीजिंग, एल से एल एन जी ट्वेंटी और पी से प्रोजेस्टासर्ट, प्रोजेस्टासर्ट, ये ध्यान रखना ये है। तो यहां से क्वेश्चन आए भी हैं तो आप याद रखना। तो पहला क्या था एनएलएम से आपको, दूसरा, दूसरा क्या है सीएम को हेल्प चाहिए, ये कॉपर रिलीजिंग हो गया, ये हार्मोन रिलीजिंग, हार्मोन रिलीजिंग का ये हो गया दो, ये और ये, इनका ये तीनों हो गया, ठीक है। अब एक छोटा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट था यहाँ पे, तो मैंने लिख दिया लैक्टेशनल एमनोरिया क्या होता है, तो एब्सेंस ऑफ मेंस्ट्रुएशन, मेंस्ट्रुएशन का जब एब्सेंस हो जाता है तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं ये। अब यहां पे फिर आपका एसटीडी के एग्जाम्पल्स हैं कुछ, तो देखो एसटीडी के एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। जहाँ जितना भी पॉसिबल है इस चैप्टर में मैंने आपको बताया है। बाकी ये चैप्टर रीडिंग करना, वहाँ से आपको समझ में आएगा। तो ये देखो हमारा क्या है कि एसटीडी का। तो पहला एसटीडी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज जो है तो आपका पहला एग्जाम्पल है इसके एड्स। एड्स में कोई ट्रिक नहीं है क्योंकि ये बहुत कॉमन है, सबको पता है। लेकिन इसके साथ साथ अब बहुत सारे हैं, तो आपको क्या याद रखना है, ये छोटा ट्रिक क्या याद रखना, thank God, thank God science homework, thank God science homework, H S का दो बार समझ रहे हो, thank God, thank God science, S C मतलब क्या होता है, science homework, homework. T for trichomoniasis, trichomoniasis, G for gonorrhoea, S for syphilis, C for chlamydiasis. कैसे याद रखोगे तो देखो क्लैमिडोमोनास जानते हो तो क्लैमीडायसिस ऐसे ध्यान में रख सकते हो। एस से हेपेटाइटिस बी और एक हर्प्स, और फिर डब्ल्यू से वाट। अब ये ध्यान रखना है कि वाट और हर्प्स के आगे एक वर्ड लगाना है आपको, genital, genital herpes and genital wart, ये ध्यान में रखा। तो क्या क्या हो गया, अगर कोई आ, आ जाए कि which of the following is not example STD या which of the following कौन कौन से हैं एसटीडी के, तो ये सारे एनसीईआरटी में है, तो आपको याद करना है। पहला तो एड्स से कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद क्या है, thank God science homework, T से ट्राइकोमोनियासिस, जी से गोनोरिया जैसे बता दिया आपको। और यहाँ पे याद रखना है आपको वॉट और एच से तो एक हेपेटाइटिस बी होगा और एक एच से हर्प्स, हर्पीज, सॉरी हर्पीज या हर्प्स, जेनाइटल हर्पीज, जो भी बोल सकते हो आप, आपके अलग अलग प्रोनाउंसिएट करते हैं लोग, तो जेनाइटल हर्पीज भी बोलते हैं, हर्प्स, हर्प्स नहीं हर्पीज, ठीक है। तो यहाँ पे आपको genital herpes and genital warts, ये दोनों ध्यान रखना है। अब देखो यहाँ पे है ना, इस चैप्टर में बहुत सारे एब्रीविएशन है, तो आपको बहुत ध्यान रखना है। तो मैंने यहाँ पे सारे एब्रीविएशन लगभग लिख दिए हैं। A I artificial insemination, I U I intrauterine insemination, ऐसे करके आगे। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको सारे एब्रीविएशन याद करने जरूरी हैं। डब्ल्यू एच ओ तो कॉमन है, world health, R C H reproductive and child health care, C D R I Lucknow, central drug research institute, इसके बारे में डिस्कस किया, M M R maternal mortality rate, I M R infant mortality rate, I U D intrauterine device जो अभी पीछे पढ़ा आपने, M T P medical termination of pregnancy, A R T assisted reproductive technology. इसमें कोई ट्रिक नहीं है क्योंकि इसमें क्या ट्रिक देखोगे आप, लेकिन मैंने ये लिख दिया क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, इतने सारे हैं तो एक जगह मैंने इकट्ठा लिख दिया कि कोई छोड़ना नहीं। पीछे भी बताया मैंने दो आपको। आगे देखो, in vitro fertilization, E T embryo transfer, transfer, GIFT, Zygote intrafallopian transfer, GIFT gamete intrafallopian transfer और ICSI intracytoplasmic sperm injection. ठीक है, तो इसके साथ ही यहाँ पे देख लो, अब और लगभग मैंने नहीं किया है, और जितना भी आप रीडिंग करना है यहाँ पे और कोई ट्रिक की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे एक ध्यान रखना है कि वैसेक्टोमी किसमें होता है, मेल में होता है, और ट्यूबेक्टोमी फीमेल में होता है, ये बहुत कंफ्यूजन होता है। तो टी एफ से याद रखना, टफ, टी एफ, ट्यूबेक्टोमी किसमें हो रहा है, फीमेल में। Sterilization procedure in the male is called vasectomy, ये ध्यान के रखना है। कॉपर टी का ये देखो, यहाँ पे एक और पॉइंट है, यहाँ पे ये भी ध्यान रखना, Saheli the new oral contraceptive for the female contains a non steroidal preparation, it is once a pill, once a pill, ये ध्यान रखना, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है।